इस वीडियो में आपको बताऊंगा जब हम गूगल पे से जो है ओटीपी मंगाते है रेजिस्ट्रेशन के लिए या फिर किसी अदल चीज़ के लिए तो वहां पर इस तरह से लिखा आता है इस प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स के आज़े इस वीडियो में आपको बताता जाहा भार ही और देखे यहां पर ब्ताया जाता है रेसेंट ओटीपी एड चेंज फोन नमबर अगर हम रेसेंट ओटीपी करते हैं तो हमें फिर से ओटीपी भीज़ी बेगी लेकिन इस पाहर भी हमें ओटीपी अगर नहीं मिलती है तो उस केस में हमारे सामने दूसरा option है यहाँ पर change phone number आगे बड़े उससे बहुत दो वीडियो को लाइक जरू कर दिजेगा और चैनल को subscribe भी कर लिजेगा तो बात करेंगे अब change phone number की और OTP तो अगर आपके उस जिस device में आपे try कर रहे हैं अगर उस device में जो है phone number आपका मतलब आपने उपर डाला हुआ number नहीं है तो उस case में आपको verify नहीं किया जाएगा या फिर अगर आपके उस number पर OTP नहीं आ रही है तो यहाँ पर verify नहीं किया जाएगा तो हम प्रेस करते हैं ए इंटर फोन नंबर लिंकेट टू दा बैंक अकाउंट तो यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट से लिंकेड वाल नंबर भी देना है और वो नंबर देना है जो आपके अभी इस device में है या फिर किसी अदर डिवास में तो भी चलेगा लेकिन उस पर OTP आना चाहिए ठीक है य यहाँ पर पूच जाएगा क्या आप करना चाहते है नेक्स तो यहाँ पर नेक्स बटम पर दबाएंगे यहाँ पर वेटिंग फॉर वेटिप करेंगे वेट करते हैं हमें OTP मिल जाती है यहाँ पर देखिए अब वी OTP आ चुकी है तो हमें करना बस सिंपल से चीज यही है कि हमें एक तो जो है हम जो प्रोसेस कर रहे थे उसको पूरी तरह से एक बार हटा देना है फिर से अगर OTP नहीं आती है तो रिफ्रेश ली तरीके से एक बार जो है एप्लिकेशन को मिनिमाइज कर देना है गूगल पे के एंड फिर से रेट राय करना है तेखे यहां तक हम आ आ चुके तो आपको समझ गए होंगे वीडियो अगर आपको अच्छले के हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्रेब कर लिजेगा